अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को दबाएँ। प्यारे बच्चों, आज कक्षा चार अंग्रेजी का दूसरा lesson each one is unique. प्रत्येक चीज़ अद्वितीय है या अपने कह सकते हैं कि प्रत्येक व्यक्ति अद्वितीय है। डिस्कस चर्चा करते हैं, चर्चा करें। हुज पिक्चर इज़ दिस देखिए ये जो पिक्चर है ये किसकी है, ठीक है। तो इसके अंदर नाम भी दे रखा है देवेंद्र झाझड़िया। तो ये पिक्चर देवेंद्र झाझड़िया की है। तो अपने अंग्रेजी के अंदर अगर इसका उत्तर देना हो तो कैसे देंगे? This picture is of Devendra Jhajharia. Para Olympic खिलाड़ी हैं, अपने राजस्थान के चूरू जिले से बिलोंग करते हैं ये। Has he lost his one hand? क्या उसने अपना एक हाथ खो दिया है? तो उत्तर किस तरह से देंगे आप? Yes he has lost his one hand, क्योंकि अपने को पिक्चर के अंदर दिखाई दे रहा है ना भाई, ये देखो इनका जो हाथ है, एक हाथ नहीं है इनका, दिव्यांग है ये, ठीक है। अब आगे पढ़ते हैं तो अपने क्या कहेंगे? Yes he has lost his one hand. Let's read the following story. It narrates his achievements in his life. आओ निम्नलिखित कहानी को पढ़ते हैं, यह उनके जीवन में उनकी उपलब्धियों का वर्णन करती है। नरेट्स वर्णन करना, इंगित करना, ठीक है, अचीवमेंट्स उपलब्धियां। तो देखिए ये लेसन अपना स्टार्ट हो चुका है। Devendra Jhajharia was born in 1981 and he is from Churu district in Rajasthan. अब देखिए देवेंद्र झाझड़िया का जन्म 1981 में हुआ था और वह राजस्थान के चूरू जिले से हैं। At the age of eight while climbing a tree he touched a live electric cable. ठीक है, अब क्या हुआ, आठ वर्ष की आयु में एक पेड़ पर चढ़ते समय उन्हें विद्युत प्रवाह हो रहे बिजली के तार को छू लिया था, टच कर लिया था। He received medical attention but the doctors had to cut off his his left hand. उन्होंने क्या किया, उन्होंने डॉक्टरी इलाज लिया, लेकिन डॉक्टरों को उनका बायां हाथ काटकर अलग करना पड़ा।
But he was confident and very much interested in sports, ठीक है, क्योंकि लेकिन उनमें वह आत्मविश्वासी थे तथा खेल कूद में बहुत ज़्यादा रुचि करते, रुचि लेते थे, खेल कूद में उनकी बहुत ज़्यादा रुचि थी। He joined a sports academy, उन्होंने एक, अ, खेल एकेडमी को ज्वाइन किया, उसके अंदर, अ, भाग लिया, मतलब उसमें भर्ती हुए। हाँ, in 2002 Jhajharia, uh, won the gold medal in Korea. दो हज़ार चार, अ, दो हज़ार दो के अंदर झाझड़िया ने कोरिया में स्वर्ण पदक जीता। In 2004 Jhajharia qualified for his first summer Paralympics representing India at Athens. अब क्या हुआ, 2004 के अंदर जो एथेंस ओलंपिक हुए थे, 2004 में झाझड़िया ने अपनी प्रथम ग्रीष्मकालीन पैरा ओलंपिक्स खेलों में एथेंस में भारत का प्रतिनिधित्व करने की पात्रता अर्जित की, क्वालिफाई हुए वो, ठीक है, 2004 में। At the game he set a new world record in javelin throw at the distance of 62.15 metre and got the gold, gold medal. ठीक है, अब देखिए उन्होंने भाला फेंक में बासठ पॉइंट एक पाँच मीटर भाला फेंक कर संसार का एक नया रिकॉर्ड, नया कीर्तिमान स्थापित किया और स्वर्ण पदक प्राप्त किया, स्वर्ण पदक जीता। And he became the only second gold medalist at the Para Olympics for his country. ठीक है, और वह गोल्ड मेडल प्राप्त करने वाले अपने देश के दूसरे खिलाड़ी बन गए, दूसरे व्यक्ति बन गए। His success in Athens honoured him with 2004 Arjun award. उनकी एथेंस में उन, उनकी सफलता के कारण 2004 में उन्हें अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया। He received India's prestigious Padma Shri award in March 2012 from the President of India, becoming the first parliament Paralympian to be honoured with the award. ठीक है, अब क्या हुआ, 2000 मार्च 2012 में उन्होंने भारत का प्रतिष्ठित ओलंपियन व्यक्ति, पैरा ओलंपिक्स में भाग लेने वाला व्यक्ति, पैरा ओलंपिक्स क्या होता है जिसके अंदर विकलांग व्यक्ति भाग लेते हैं, ठीक है ना, राष्ट्रपति से पद्मश्री अवार्ड राष्ट्रपति से प्राप्त किया और यह पुरस्कार प्राप्त करने वाले वो पहले व्यक्ति बन गए, ठीक है ना।
अब देखिए, he was recently won a silver medal in Doha Qatar. ठीक है, उन्होंने हाल ही में कतर के दोहा में 2015 में एक रजत पदक जीता है। ठीक है, तीन प्रकार के पदक होते हैं, स्वर्ण पदक, रजत पदक और कांस्य पदक। जो पहले नंबर पर रहता है उसको स्वर्ण गोल्ड मेडल मिलता है, दूसरे पर रजत पदक, तीसरे पर कांस्य पदक। ठीक है, ब्रॉन्ज मेडल जिसको English के अंदर बोलते हैं, और द्वितीय स्थान पर जो होता है उसको सिल्वर मेडल बोलते हैं। अब देखिए, answer the following questions first orally and then in writing. सबसे पहले अपने को मौखिक रूप से उत्तर देना है, जुबानी उत्तर देना और फिर लिखित के अंदर उत्तर देना है। Where was Devendra Jhajharia born? Devendra Jhajharia का जन्म कहाँ हुआ? ठीक है, तो चूरू जिले के अपने जैसे पहली लाइन में शायद अपने पढ़ा कि देवेंद्र झाझड़िया का जन्म राजस्थान के चूरू जिले में हुआ। ठीक है ना, तो Devendra Jhajharia was born at Churu in Rajasthan. ठीक है ना, तो why was his hand cut off? उसके हाथ को काट कर अलग क्यों किया गया? ठीक है, तो अपने जैसे किताब के अंदर अपने पढ़ा बुक के अंदर कि वो एक पेड़ पर चढ़ रहे थे, पेड़ पर चढ़ने के दौरान उन्हें एक जो नंगी तार थी बिजली की उससे लग गए, तो इस कारण उनका जो हाथ है वो काटना पड़ा। तो अंग्रेजी के अंदर किस तरह से उत्तर देंगे अपने इसका, while climbing a tree he touched a live electric cable, so the doctor had to cut off his hand. For what did he get gold, gold medal in 2004? ठीक है, अब देखिए 2004 में uh, उन्होंने किस लिए स्वर्ण पदक प्राप्त किया, किस लिए स्वर्ण पदक किया? पैरा ओलंपिक्स के अंदर उन्होंने एक कीर्तिमान स्थापित किया था ना, 62.15 मीटर जेवलिन थ्रो फेंका था, इसलिए उन्होंने एक नया कीर्तिमान स्थापित किया था और इसके लिए उन्हें स्वर्ण पदक मिला था। तो अंग्रेजी के अंदर अपने इसका उत्तर देंगे, for his first summer Para Olympics games at Athens he set a new world record in javelin throw at a distance of 62.15 metre and go got the gold medal. ठीक है, उन्होंने गोल्ड मेडल प्राप्त किया। When he, when was he awarded Padmashri award? तो उनको जो पद्मश्री अवार्ड है उनसे, उससे कब सम्मानित किया गया? तो अपने पाठ के अंदर पढ़ा कि 2012 के अंदर उन्हें पद्मश्री अवार्ड से मार्च 2012 में उन्हें पद्म, पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित किया गया। He was awarded Padmashri in March 2012। इसका उत्तर हो जाएगा अंग्रेजी के अंदर। अब देखते हैं, आगे देखते हैं, Para Olympics and international athletics competition for the disabled ones. ठीक है, पैरा ओलंपिक्स मैंने आपको पहले ही बता दिया कि जो पैरा ओलंपिक्स गेम है जो विकलांग दिव्यांग व्यक्ति हैं उनके भाग लेने के लिए हैं।
Let's read another story in the play about a boy named Ramu who was not able to play games with his friends. ठीक है, हमें एक दूसरी कहानी नाटक के रूप में राम नामक लड़के के बारे में है जो जो अपने मित्रों के साथ खेलने में सक्षम नहीं था, पढ़नी चाहिए। चलो इसको भी पढ़ लेते हैं अपने। Here is a small play adapted from a story written by the children of Vidya Sagar, an institution for children with special needs in Chennai. ठीक है, यहाँ एक छोटा नाटक है जो विद्यासागर एक संस्था जो चेन्नई में विशेष ज़रूरतमंद बच्चों के लिए है कि बच्चों के द्वारा लिखी गई है, एक कहानी से, बच्चों के द्वारा लिखी हुई एक कहानी से लिया गया है। ठीक है, हाँ, the play tells us about Prakash and Ram who study in the same class. ठीक है, अब इसके अंदर पात्र हैं कौन से? यह नाटक हमें प्रकाश तथा राम जो एक ही कक्षा में अध्ययनरत हैं के बारे में बताता है। प्रकाश और राम इसमें पात्र होंगे, वो एक कक्षा में पढ़ते हैं, इससे अपने को पता लगेगा, आगे पढ़ेंगे इसको। Prakash can walk, Ram uses a wheel chair. ठीक है, अब वो वही दिव्यांग होगा इसलिए मतलब व्हील चेयर पर का प्रयोग करता होगा। प्रकाश चलने में सक्षम है, राम पहियों वाली कुर्सी का उपयोग करता है। अब प्रकाश क्या है? प्रकाश तो चल सकता है, लेकिन राम क्या है? पहियों वाली कुर्सी का उपयोग करता है। वो अक्सर अपने दिव्यांग लोग जो होते हैं उनको अपने देखते हैं कि वो अक्सर दिव्यांग जो लोग होते हैं वो कुर्सी का प्रयोग करते हैं, कुर्सी की मदद से आगे चलते हैं। Will Ram be included in class games? क्या राम को कक्षा के खेलों में शामिल किया जाएगा? Nitya, hey Ram, have you finished your homework? ठीक है, हाय राम, हे राम, क्या आपने अपना गृह कार्य पूरा कर लिया है? Ram, hey Nitya, yes I have finished it. हाँ नित्या, मैंने इसे पूरा कर लिया है, मैंने होमवर्क पूरा कर लिया है। Ashwin, give me your homework notebook Ram. Ram, आप मुझे अपने गृह कार्य की कॉपी दे दो। I will put it on the teacher's table to be corrected. मैं इसे अध्यापक की मेज़ पर सही करवाने के लिए रख देता हूँ। Ram, thank you Ashwin. Ashwin आपको धन्यवाद। Ashwin, Ram, have you completed your physics project? Ram, क्या आपने अपना फिजिक्स का, फिजिक्स को कहते हैं भौतिक विज्ञान, फिजिक्स का प्रोजेक्ट परियोजना, या आजकल जो प्रोजेक्ट है, प्रोजेक्ट शब्द है वो चलन में आ गया है, अपने भी प्रोजेक्ट ही बोलते हैं, वैसे परियोजना ठीक है, हम्म, इसको बोलते हैं प्रोजेक्ट पूरा कर लिया है। तो देखो राम क्या कहता है, yes I have made a model of rain water harvesting. ठीक है, मैंने क्या है एक वाटर हार्वेस्टिंग, मतलब वाटर हार्वेस्टिंग एक टैंक होता है, उसको म, मतलब जल संरक्षण जिसको हिंदी के अंदर बोल सकते हैं अपने जल संरक्षण। हाँ, मैंने वर्षा जल संरक्षण का एक नमूना बनाया है, वाटर हार्वेस्टिंग का एक नमूना बनाया है। Nitya, Ram make such good models, bell rings. अब क्या है, नित्या क्या कहती है, राम ऐसे अच्छे नमूने बनाता है, बेल रिंग्स, इतने में क्या है घंटी बज जाती है। प्रकाश कमिंग इन, अंदर आते हुए, hey I have come to take you the playground for lunch. ठीक है, क्या कहता है अंदर आते हुए, अरे मैं आपको दिन के भोजन पर खेल के मैदान ले जाने के लिए, खेल के मैदान पर ले जाने के लिए आया हूँ। ठीक है, अश्विन क्या कहता है, you never forget your best friend do you. ठीक है, आप अपने घनिष्ठ मित्र को कभी भूल, कभी नहीं भूलते, क्या आप भूलते हो? ठीक है, कौन कहता है, प्रकाश, अपने अश्विन कहता है प्रकाश से, Prakash how can I forget him, he forget him, he never forgets me. ठीक है, प्रकाश क्या कहता है, मैं उसे कैसे भूल सकता हूँ जब वो मुझे कभी नहीं भूलता। ठीक है, अब राम कहता है, it is because of Prakash that I could join his school this year. ठीक है, यह प्रकाश के कारण ही हुआ कि मैं इस साल उसके विद्यालय में भर्ती हो सका। He told my parents that I had to apply for admission to class fourth. ठीक है, उसने मेरे माता-पिता को बताया कि मुझे कक्षा चार के लिए प्रवेश के, अ, कक्षा चार में प्रवेश के लिए, अ, आवेदन करना चाहिए। Ashwin, okay okay, we are happy too. ठीक है ठीक है, हम भी बहुत खुश हैं, हमें भी बहुत खुशी है। ठीक है, Prakash join us for a game of cricket after lunch. अब क्या है, प्रकाश क्या करेगा कि दिन के भोजन के बाद क्रिकेट खेल के लिए हमें, हमें शामिल हो जाए, हो जाएगा, हो जा या हो जाओ। प्रकाश यस श्योर, हाँ बिल्कुल पक्का। Ram let me join too, मुझे भी शामिल होने दो। राम क्या कहता है, let me join to, मुझे भी शामिल होने दो। How can you play Ram, you can't move on the field और होल्ड ए बैट। ठीक है, अब क्या कहता है, how can you play Ram, Ram Prakash कहता है राम आप कैसे खेल सकते हैं, you can't move on the field और होल्ड ए बैट, आप, अ, मतलब ग्राउंड के अंदर, मैदान के अंदर इधर उधर, अ, घूम नहीं कर सकते, मूव नहीं कर सकते, चहलकदमी नहीं कर सकते, ठीक है, और न ही आप बल्ला पकड़ सकते हो, ठीक है ना, आप कैसे खेल सकते हो।
Play carrom with you later, I will play carrom with you later, मैं आपके साथ कुछ देर बाद मैं आपके साथ कैरम खेलूँगा, ठीक है ना। प्रकाश कहता है राम से कि कुछ समय बाद मैं आपसे कैरम खेलूँगा। राम सिंगिंग, यस प्रकाश गाते हुए कहता है। राम नहीं, सिंग सिंगिंग इसका अर्थ होता है लंबी सांस को अंदर भरते हुए, वो सिंगिंग नहीं है, ये गाना गाने वाला वो होता है S I N G I N G. Yes Prakash, ठीक है, हाँ Prakash. A a month later, एक महीने बाद। Amit, I wonder why Prakash is not on time. Amit क्या कहता है, मैं आश्चर्यचकित हूँ, मुझे आश्चर्य है कि प्रकाश समय पर क्यों नहीं आया, सम टाइम पर क्यों नहीं आया है, ठीक है। अब क्या कहता है अमित आगे और भी कहता है, we have a big match tomorrow, हमारा कल एक महत्वपूर्ण मैच है। Ashwin, he said he would come for morning practice but the bell is going to ring now. अब क्या है, उसने कहा था वह सुबह के अभ्यास के लिए आएगा, लेकिन अब घंटी बजने वाली है। Prakash comes in limping, limping मतलब लंगड़ाते हुए, ठीक है ना, लंगड़ाते हुए, प्रकाश लंगड़ाते हुए आता है। Amit, accident, what happen Prakash, Prakash क्या हुआ? प्रकाश एक्सीडेंट, दुर्घटना, दुर्घटना हो गई। प्रकाश कहता है my father's scooter was hit by a auto and I fell down. मेरे पिताजी का जो स्कूटर है वो किससे भिड़ गया, एक ऑटो से भिड़ गया या ऑटो वाले ने टक्कर मारी और मैं नीचे गिर गया। ये कौन कहता है? प्रकाश, प्रकाश कहता है। He had to take me to the hospital, ठीक है, वह मुझे, उन्हें मुझे अस्पताल ले जाना पड़ा। It's a simple sprain, यह एक साधारण मोच है, स्प्रेन बोलते हैं मोच को, ठीक है, यह एक साधारण मोच है। नित्या, how sad, कितना बहुत दुखद, कितना दुखद। Now how will you play the match, अब आप मैच कैसे खेल सकते हैं, कैसे खेलोगे? Prakash, hey I can bat, मैं खेल सकता हूँ, मैं बल्ला चला सकता हूँ।
ठीक है someone can run for me ठीक है, मेरे लिए कोई दौड़ सकता है। ठीक है, मेरे लिए कोई दौड़ सकता है, जैसे क्रिकेट मैच में रनर ले सकते हैं तो कोई भी घायल खिलाड़ी जो हो जाता है तो उसके लिए रनर ले सकते हैं। उसी की बात कर रहा है Prakash. Amit and Ashwin look at each other. Ashwin Amit और अश्विन ने एक दूसरे की तरफ देखा, देखते हैं। Amit, sorry Prakash, it's an important match. Amit क्या कहता है, प्रकाश क्षमा करें, यह एक महत्वपूर्ण मैच है, इंपॉर्टेंट मैच है। Prakash, are you telling me I am not in the team any more? क्या आप मुझे बता रहे हो मैं इस टीम में, इस दल में नहीं हूँ? अश्विन, वेल ठीक है, वेल यस, हाँ चलो ठीक है, हाँ। नित्या, प्रकाश बी रिस्पॉन्सिबल, प्रकाश व्यवहारिक हो, ठीक है, मतलब एक रिस्पॉन्सिबल हो, जिम्मेदार बनो, ठीक है ना, प्रकाश जिम्मेदार बनो। How can you play with a sprained foot, आप एक मोच वाले पैर से कैसे खेल सकते हो, मोच लगे हुए या मोच वाले पैर से कैसे खेल सकते हो? प्रकाश, ओ ओके, अरे प्रकाश, प्रकाश स्प्रेन्ड फुट नित्या कहती है। अब देखिए प्रकाश कहता है ओ okay all except Prakash go out. सभी ने फैसला किया। ओम प्रकाश कहता है ओ ठीक है, प्रकाश के अलावा सभी बाहर चले जाते हैं। ठीक है, bell rings, Ram comes in. ठीक है, घंटी बजती है और राम अंदर आता है। राम, हे प्रकाश what happened, अरे प्रकाश क्या हुआ? Prakash, nothing, a small accident, एक कुछ नहीं, एक छोटा सा, छोटी सी दुर्घटना है। I will all right, don't don't worry, मैं ठीक हो जाऊंगा, चिंता मत करो। Ram, what about the match tomorrow, और आज के मैच के बारे में क्या, सॉरी कल के मैच के बारे में क्या? प्रकाश, I can't play, प्रकाश ने कहा मैं नहीं खेल सकता हूँ। Ram, that's too bad Prakash, you have practised so hard and you can't play. ठीक है, राम क्या कहता है, प्रकाश यह बहुत बुरा हुआ, आपने कठोर अभ्यास किया और आप खेल नहीं सकते हो, आश्चर्य से कहा उन्होंने। Prakash, you know how I feel to watch other people play when you can't join them don't you. Prakash, क्या आप जानते हो मैं दूसरों को खेलता देख कैसा महसूस करता हूँ जब आप उनमें शामिल नहीं हो पाते हो? क्या आप ऐसा महसूस नहीं करते हो? राम स्माइलिंग, मुस्कुराते हुए, no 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 no. Prakash, Ram कहता है, राम यस आई डू, दो लाइनें अपने छोड़ दी थी। Yes I do have felt this all my life Prakash. Ram क्या कहता है, हाँ मैं ऐसा ही महसूस करता हूँ, मैंने पूरे, अपने पूरे जीवन में इसे महसूस किया है प्रकाश। अब प्रकाश कहता है I will never let it happen to you again. ठीक है, अब प्रकाश कहता है मैं ऐसा आपके साथ दोबारा घटित नहीं होने दूँगा Ram. We will find a way to play together. हम एक रास्ता निकालेंगे एक दूसरे के साथ खेलने का, हम साथ साथ खेलने का कोई तरीका ढूंढ लेंगे। राम स्माइलिंग, मुस्कुराते हुए, थैंक्स प्रकाश, धन्यवाद Prakash, that would be good, यह अच्छा रहेगा। And in this mean time let's play carrom, they laugh, वे हँसते हैं। ठीक है, इस समय, समय के दौरान हमें कैरम खेलना चाहिए, वे फिर वे हँसते हैं। ग्लोसरी देखिए इसके अंदर होल्ड, ठीक है, होल्ड का अर्थ हो जाएगा थामना या पकड़ना। फॉरगेट, ठीक है, भूल जाना, ठीक है, रिस्पॉन्सिबल व्यवहारिक या जिम्मेदार भी कह सकते हैं आप इसको, ठीक है, वैसे जिम्मेदार ही होता है इसका अर्थ, लेकिन इसके अंदर व्यवहारिक दिया हुआ है। लिम्पिंग, ये, ये वो शब्द था लंगड़ाते हुए, ठीक है, ये एक शब्द और आया था इसके अंदर, वो अंदर सांस, लंबी सांस खींचते हुए, सिंगिंग शब्द था शायद वो। रेन वाटर हार्वेस्टिंग, ठीक है, वर्षा के पानी को संचित संग्रहित करना, ठीक है, नीचे टैंक बनाए जाते हैं वाटर हार्वेस्टिंग के लिए। और स्प्रेन, ठीक है, ये एक इंजरी होती है, मोच लगना, मोच आना, ठीक है। अब देखो activity first, check your understanding, answer the following questions. अपनी समझ को परखिए, ठीक है, समझ को चेक कीजिए, समझ को जांचिए, ठीक है, निम्न प्रश्नों के उत्तर दें। What thing did Ram make for his project? Ram ने अपने प्रोजेक्ट के लिए क्या बनाया, क्या बनाया था? ठीक है, नित्या कहती है ना कि राम तो नई नई चीज़ें बनाता है, तो राम ने वाटर हार्वेस्टिंग का जो प्रोजेक्ट बनाया था, ठीक है, तो इस तरह से वाटर हार्वेस्टिंग का मॉडल बनाया था। तो इसको अपने अंग्रेजी के अंदर किस तरह उत्तर देंगे? Ram made a model of rain water harvesting for his project. For his project आप लिखना चाहते हैं लिख सकते हैं, नहीं तो आप इतना भी लिख सकते हैं, Ram made a model of rain water harvesting. Ram ने वर्षा जल संग्रहण का एक नमूना बनाया, ठीक है ना, फॉर हिज प्रोजेक्ट, अपने प्रोजेक्ट के लिए लिख सकते हैं आप। Who took Prakash to hospital and why, Prakash को अस्पताल कौन ले गया और क्यों? अब देखो जो भी सेंटेंस जो हु से शुरू होते हैं, आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, जो भी हु से शुरू होते हैं उनकी जगह आप नाम लिख देना है और बाकी सेंटेंस वैसे का वैसे लिख देना है, ठीक है। लेकिन इसके अंदर ये दो क्वेश्चन हैं, इसके अंदर देखिए इसमें दो क्वेश्चन हैं, who took Prakash to hospital and why, ठीक है, प्रकाश को हॉस्पिटल कौन ले गया और क्यों? तो देखो कौन लेके गया था, उसके पिताजी लेके गए थे। Prakash was taken to hospital by his father because he had a sprain, ठीक है, क्योंकि उसे स्प्रेन थी, मोच लगी थी, ठीक है, वो गिर गया था, इसलिए उसके पिताजी ले गए थे, ठीक है। तो who helped Ram in joining the school, Ram के स्कूल के अंदर भाग लेने में, स्कूल के अंदर भर्ती होने के लिए किसने मदद की? ठीक है, किसने मदद की थी राम की? प्रकाश ने। तो आपको मैंने जैसे बताया था हु की जगह आ जाएगा Prakash helped Ram in joining the school, ठीक है। हु की जगह आपको, ये बिल्कुल आसान प्रश्न होते हैं, हु की जगह आपको राम लिख देना है। क्या लिख देना है? राम, राम, अरे सॉरी सॉरी प्रकाश, इसकी जगह who helped Ram in joining the school, तो इसकी जगह आपको लिख देना है प्रकाश, ठीक है भाई, प्रकाश ने मदद की थी ना राम की, तो इसकी जगह आपको लिख देना है प्रकाश, ठीक है ना, तो इसकी जगह आप प्रकाश लिख देंगे। देखिए आगे देखिए, why could not Prakash play the cricket match, Prakash cricket match क्यों नहीं खेल सका? ठीक है, क्यों नहीं खेल सका? क्योंकि उसे मोच आ गई थी, ठीक है। तो इसका उत्तर अपने किस तरह से लिखेंगे, Prakash could not play the cricket match because he, because his a because his foot was sprained, ठीक है, उसके जो पैर था, या इस तरह से भी लिख सकते हैं आप, Prakash could not play the cricket match because of his a sprain foot, क्योंकि उसका जो पैर था वो मोच ग्रसित था, उसको मोच आ गई थी, ठीक है ना। How did Prakash realise Ram's pain, ठीक है, राम की दर्द के बारे में प्रकाश ने राम के दर्द के बारे में कैसा महसूस किया, कैसा महसूस किया, बहुत दुख जताया था प्रकाश ने। Prakash realise Ram's pain when he had watch other people play like him. Ram used a wheel chair and could not play cricket, ठीक है ना। राम ने क्या किया, अ, मतलब प्रकाश ने राम के दर्द को उस समय महसूस किया जब उसे उसकी तरह दूसरे लोगों को खेलते देखना पड़ा। राम एक पहियों वाली कुर्सी का प्रयोग करता था और क्रिकेट नहीं खेल सकता था, ठीक है ना। तो उसको भी बुरा लगा जब उसके, अ, मित्र नहीं खेल पाया तो उसको बहुत बुरा लगा। अब देखिए चूज द करेक्ट ऑप्शन। अब आपको इसके अंदर चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से एक ऑप्शन आपको लिखना है। I wonder why Prakash is not on time. The meaning of the word wonder is in this sentences. Wonder शब्द का अर्थ क्या होता है? Surprised, worried, afraid, ask to myself. इसका सरप्राइज्ड उत्तर होगा। ए, ए उत्तर इसका सही होना चाहिए। वंडर मतलब आश्चर्य, सरप्राइज्ड। बट इसके अंदर I wondered why Prakash is not on time, ठीक है, wondered meaning of wonder this sentence. अब इसके, इसमें मतलब इस सेंटेंस के अंदर इसका मीनिंग वरिड भी, वरिड भी हो सकता है। वैसे अगर अपने देखें इसका जो अर्थ है वो सरप्राइज्ड होता है वंडर का, लेकिन इस सेंटेंस के अंदर, इस सेंटेंस के अंदर क्योंकि, अ, जो सुमित था, कौन अमित था, सुमित था, उसका क्या नाम था, देखिए अमित, ठीक है, अमित जो था वो चिंतित था, ठीक है, चिंतित था कि ये प्रकाश अभी तक समय पर क्यों नहीं आया है, ठीक है ना। तो इसका उत्तर वरिड कर लो इसको आप, वरिड चिंतित होगा इसका उत्तर। Prakash practised for the match to be played the next day, ठीक है, किसका मैच था प्रकाश, अ, जो मैच था किसका मैच था, तो इसका बी ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा, क्रिकेट मैच था, ठीक है ना, क्रिकेट मैच था, ये ऑप्शन इसका सही हो जाएगा, cricket. Who said these words, be responsible Prakash, हमें जिम्मेदार होना चाहिए प्रकाश, किसने कहा था? शायद नित्या ने कहा था, ठीक है ना। तो इसका ऑप्शन जो है नित्या सही हो जाएगा, ए ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अब देखिए ट्रू फॉल्स, ठीक है, सही गलत आपको बताने हैं।
Write true for the true and F for the false sentences given below. नीचे दिए गए शब्दों में सही के लिए ट्रू टी शब्द का प्रयोग करें और गलत के लिए एफ का प्रयोग करें। अपने इसे, इसको जल्दी जल्दी करेंगे। Prakash was limping because of a fracture in his leg. ठीक है, प्रकाश लंगड़ा रहा था क्योंकि उसकी जो टांग में है वो टांग टूट गई थी। नहीं, ये एफ फॉल्स है, ये फॉल्स हो जाएगा ये, ठीक है ना, गलत है। ठीक है, तो Prakash fell down because his scooter hit an auto. ठीक है, ये सही है, प्रकाश गिर गया था क्योंकि उसका जो स्कूटर है वो, Prakash fell down because his scooter hit an auto, Prakash गिर गया था because his scooter hit an auto, तो ये सही है क्योंकि उसका जो स्कूटर है वो ऑटो से टकरा गया था। Prakash played the cricket match, Prakash ने क्रिकेट मैच खेला, नहीं खेला, ये फॉल्स है। Ram watched other people play all his life. हम्म, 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 बिल्कुल, राम दूसरे, अ, लोगों को अपने ज़िंदगी में खेलता हुआ देखता था, तो ये बिल्कुल सही है, दूसरे लोगों को देखता था क्योंकि वो दिव्यांग था, ये ट्रू है, ये सही है। Finally Prakash and Ram played the गे-, अ, गेम ऑफ कैरम टुगेदर। अंतिम रूप से प्रकाश और राम ने कैरम मिलकर, अ, कैरम का गेम खेला, तो ये सही है, ट्रू है। ठीक है, अब आगे देखते हैं एक्टिविटी थर्ड। ठीक है, choose from the box the opposite of the words given below the write them in the blanks. ठीक है, बिग, ए का बिग का अर्थ होता है बड़ा, तो इसका उत्तर हो जाएगा स्मॉल, छोटा। टुगेदर, सेपरेटली, इसका उत्तर हो जाएगा सेपरेटली। ठीक है ना। टुमारो, टुमारो का आने वाला कल, तो इसका अपोजिट हो जाएगा बीता हुआ कल, यस्टरडे। लाफ, हंसना, तो वीप हो जाएगा इसका, वीप रोना। ठीक है, फिनिश्ड समाप्त करना, स्टार्टेड, ठीक है शुरू करना। फॉरगेट भूलना, तो रिमेंबर, रिमेंबर हो जाएगा इसका। ठीक है, अब देखिए आगे, match the column A with their meaning in column B. ठीक है, इसके बाद अपनी काफ़ी एक्सरसाइज पड़ी है, देखते हैं अपने, ये पार्ट काफ़ी लंबा हो जाएगा अपना। अब देखिए लाफ, लाफ क्या होता है, लाफ को आपने इसको मैच करना है कॉलम ए और कॉलम बी से, ठीक है ना। तो लाफ होता है अरे सॉरी सॉरी लाफ नहीं है, ये लंच है। L U N C H lunch. Lunch क्या होता है? लंच होता है भाई ये a meal eaten in middle of the day, ठीक है, क्योंकि मिडल ऑफ द डे इसलिए क्योंकि जो सुबह अपने करते हैं वो होता है ब्रेकफास्ट, ठीक है, तो दोपहर का लंच। स्प्रेन क्या होता है? To injury joint in the body. Parents, parents क्या होते हैं? Mother father, mother and father होते हैं। तो इसका उत्तर ये हो जाएगा हैपन, ठीक है। हैपन क्या, हम्म, इसके अंदर देखते हैं अपने ढूंढते हैं। हैपन का हो जाएगा टेक पैलेस, ठीक है। वरी, चिंता करना, तो इसको पढ़ के देखते हैं कौन सा इसके लिए सही होना चाहिए। आ, इसके लिए टीप to keep thinking about the happening of something unpleasant, ये हो जाएगा, ठीक है, इसका ये हो जाएगा to keep thinking. Responsible, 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 responsible के लिए हो जाएगा, रिस्पॉन्सिबल के लिए हो जाएगा अपना, इसके लिए हो जाएगा ये फेयर प्रैक्टिस एंड सेंसिबल, ठीक है। अब हो जाएगा सिंपल, सिंपल नॉट स्पेशल और ऑर्डिनरी, ये हो जाएगा सिंपल, ठीक है। तो इसको अपने मिला देना है। इस तरह से अपनी एक्सरसाइज पूरी हो गई है। चलो आगे देखते हैं। Complete the spellings of following words by inserting the missing letter in each of them. Inserting, इसके अंदर जो मिसिंग शब्द हैं, ठीक है, इनको भरना है इसके अंदर, ठीक है ना। तो it is an important, I M P O R T A N T, O और टी ए, ए आ जाएगा, ए ओ और ए, पहले में ओ और दूसरे में ए आ जाएगा इसके अंदर। ये देखिए इसमें ओ, इसमें ए, ठीक है। अब देखिए इम्पोर्टेंट और दूसरे में ही वेंट टू, ये आ जाएगा, दो खालिस्तान है इसके अंदर, हॉस्पिटल शब्द है ये, H O S P I, O और आई इसके अंदर आ जाएगा, because he was ill. I got admission, admission शब्द बन जाएगा ये, A D M I double S I O N, I और दूसरे में ओ आ जाएगा। Ramesh is my best friend, friend आ जाएगा, एफ आर आई, आई आ जाएगा इसके ई एन डी, ठीक है। और he got first prize for his model है ये शब्द, M O D A D E L, M O D E L, model in physics, भौतिक का मॉडल। एक्टिविटी थर्ड देखते हैं। Look at the following sentences given below, ठीक है, नीचे दिए गए सेंटेंस को जल्दी जल्दी करेंगे इसको अपने। हे I can bat, मैं बल्ला चला सकता हूँ। You can't move on the field, आप मैदान के अंदर घूम नहीं सकते। How can you play with a sprained foot, आप स्प्रेंड जो मोच सहित पैर, मोच वाले पैर से कैसे खेल सकते हैं। Someone can run for you, कोई आपके लिए दौड़ सकता है। Can I use your phone, yes you can, क्या मैं तुम्हारा फ़ोन यूज कर सकता हूँ? हाँ आप कर सकते हैं। तो in the sentences number 1 and and can has been used for showing the ability power to do something. In sentences number 3 and can has used for showing the possibilities of doing something in the present. In sentences 5 can has been used for permission, informal permission के लिए। Uh, we use can plus infinitive, uh, native, can do, can, uh, can do, can play, act for showing the ability of, uh, ability, the possibility or the permission to do something without to. The negative of can is isn't, cannot. We can also use be able. अब देखते हैं study the following sentences. In my childhood, ठीक है। अब इसके अंदर देखिए आपने क्या करना है। एक्टिविटी थर्ड में हे I can bat, ये आपने पढ़ लिया इसके अंदर, ठीक है ना। अब देखो सेंटेंस देखते हैं। In my childhood I could not what I liked, इसके अंदर मतलब अपने को क्या करना है, दो सेंटेंस बना दिए इन्होंने। In my childhood comma I couldn't could do what I like. तो दूसरा the teacher told me you can write a paragraph on any topic your choice, ठीक है। तो इसके अंदर आपने fill in the blanks with can, can not, could as required, ठीक है। तो ये आपने कर देना है। Abhinav can drive, drive what he hasn't got a car, ठीक है। तो इसमें कैन आ जाएगा। अब दूसरा आप देख लीजिए, दूसरा आई सी संडे संडे इसके अंदर कैन नॉट आ जाएगा। I can not see you on Saturday but I can see you on Sunday morning, ठीक है ना, क्योंकि अपने को लास्ट वाले सेंटेंस का भी मतलब समझना है। इसके अंदर my friend, friend is ill so he, हाँ, इल है तो इसलिए कांट प्ले, ठीक है ना भाई, इल है इसलिए नहीं खेल सकता, ठीक है, आपको मतलब समझना है। He run because he has sprained in his ankle, तो ही कांट रन, चौथे में भी कांट आ जाएगा, ठीक है। अब पांचवें में, अ, when I was a child I could, could आ जाएगा। पास्ट के लिए कुड का प्रयोग, प्रेजेंट के लिए कैन का प्रयोग करेंगे। The principal told us that we go on a tour, that we, we could, टोल्ड मतलब बताया, पास्ट में है ना तो कुड आ जाएगा इसके अंदर। सात, एक्सीडेंट्स हैपन एनीवेयर, तो एक्सीडेंट कैन हैपन, कहीं भी घटित हो सकते हैं, दुर्घटना कहीं भी घटित हो सकती है। As a tennis player he beat anyone in his young age, he could, जब वह जवान था, ठीक है ना, तो ही कुड बीट, कुड आ जाएगा एट नंबर में, ठीक है। अब नौवा देखते हैं, a deaf of a person who can none can not, मतलब कांट आ जाएगा इसके अंदर। A deaf is a person who can not hear anything, ठीक है भाई, जो डीफ होता है वो कैसे नहीं सुन सकता है वो, है ना, मतलब जो गूँगा बहरा आदमी होता है, बहरा आदमी होता है वो नहीं सुन सकता, कुछ नहीं सुन सकता है। I have no money so I can't आ जाएगा इसके अंदर भी, ठीक है, मैं आपको इसलिए आपको उधार नहीं दे सकता, so I can't lend you any money, इसलिए मैं आपको कोई भी पैसा उधार नहीं दे सकता हूँ। Rewrite the following sentences using can और can not, could, could not in the place that underline, ठीक है। तो ये आपको एक मैं उदाहरण दे देता हूँ, बाकी आपको ये खुद करने हैं, ठीक है ना। देखिए कैन नॉट का प्रयोग करना है इसके अंदर। तो पहला sentence, he is able to, able to speak three languages, ठीक है, वह तीन भाषा बोलने में समर्थ है। तो अब क्या करना है आपको, इसकी जगह, ठीक है ना, किसकी जगह, he can, is able to, is able to की जगह आपको कैन शब्द लगा देना है, he can speak three languages, ठीक है ना। तो आप ये बिल्कुल सिंपल है, ठीक है ना, जो भी अंडरलाइन वर्ड है उसकी जगह कैन लगा देना है, बाकी वाक्य वैसे का वैसे आपने लिख देना है। तो ये वाक्य आपने खुद करने हैं। Pronouncing the following word after your teacher, ठीक है। अब क्या है, अपने अध्यापक के, अपने अध्यापक के पश्चात निम्न शब्दों का उच्चारण करना है। तो इन शब्दों को आपने बोल करके देखना है, ठीक है ना। ये आपका एक तरह से आप मौखिक टेस्ट मान लो, ये जितने भी आपके शब्द हैं, ठीक है ना, ये जितने भी शब्द हैं आपके, ये देखिए, ठीक है, इन सारों का आपने उच्चारण करना है एक बार। जो कठिन उच्चारण लगे उसको आप पूछ सकते हैं, ग्रुप के माध्यम से पूछ सकते हैं, ठीक है। अब आप देखिए activity fifth, you are a student of class fourth, write five sentences about things you can do, being your answer like I can race, मैं दौड़ सकता हूँ, ठीक है। इसी तरह के पाँच वाक्य आपको बनाने हैं, कितने, पाँच, ठीक है। तो देखिए आप पाँच वाक्य, I can read my book, ठीक है, I can read my book ये बना सकते हैं आप, ठीक है। I can, ये आगे दिया हुआ है, swim well, I can swim well हो जाएगा इसका। तो I can prepare tea, I can लग जाएगा इसके अंदर भी। I can write a letter, ठीक है ना, I can write लग जाएगा इसके अंदर। तो ये हो गए पाँच वाक्य आपके।
Now write five sentences using can not. हाँ ठीक है ना, अब कैन नॉट का प्रयोग करते हुए पाँच वाक्य लिखने हैं। I can not sing a song, I can not swim, ठीक है ना, आई कैन नॉट स्विम हो जाएगा इसका, कांट हो जाएगा या कैन नॉट, कांट जो भी आप यूज करना चाहें। They can't but anything without money, can't का प्रयोग करना है। We can't study in a dirty room. अब पांचवा देखिए, she can't attend a party without a new dress, ठीक है। अब देख लीजिए, अब write five sentences each about what you could do, what you could not do in your childhood. अब देखिए जो आप कर सकते हैं, ठीक है ना, जो आप कर सकते हैं वो पांच वाक्य आपने यहाँ लिखने हैं, ठीक है। I could walk, जो भी आप, ठीक है ना, ऊपर जैसे सेंटेंस दिए ना, आप जो जो काम कर सकते थे उसके लिए आपने लिखा कैन, ठीक है, जो नहीं कर सकते थे उसके लिए लिखा कांट या कैन नॉट, ठीक है ना। तो इसी तरह जो कर सकते हैं वो इसमें लिखने हैं पांच वाक्य, ठीक है ना। अब जो नहीं कर सकते हैं वो इसके अंदर लिखने हैं आपने पांच वाक्य, ठीक है ना, इसके अंदर। अब देखिए आगे देखते हैं अपने, collect the picture of C W S N and write about their achievements and then display them in classroom. अब ये देखिए आपको क्या करना है, ये कौन सी एक्टिविटी है अपनी, ये एक्टिविटी है, एक्टिविटी फिफ्थ है ये अपनी, ठीक है ना। अब आपको देखिए आप अपने कहाँ गया ये रहा, collect the pictures of C W S N and write about their achievements and then display them in classroom, ठीक है। आपको विशेष ज़रूरतमंद आवश्यकता वाले बच्चों से, ठीक है, संबंधित कुछ तस्वीरें एकत्रित करनी है। सी डब्ल्यू एस एन होते हैं मतलब विशेष आवश्यकता वाले बच्चे, ठीक है। तो मतलब दिव्यांग बच्चे आते हैं इसके अंदर, गूंगे बहरे बच्चे, विशेष योग्य जन मतलब, ठीक है, सी डब्ल्यू एस एन बोलते हैं उनको, ठीक है। चिल्ड्रन विद स्पेशल नीड्स, इसका जो फुल फॉर्म है नीचे दे भी रखी है, ये देखिए, C W S N children with special needs, विशेष आवश्यकता वाले बच्चे। उनकी तस्वीरें एकत्रित करें तथा उनकी उपलब्धियों के बारे में लिखें और उन्हें कक्षा में प्रदर्शित करें, कक्षा में लगाएं, ठीक है ना। अध्यापक महोदय से, महोदय की सहायता आप ले सकते हैं इसके अंदर, ठीक है ना भाई। क्या क्या तस्वीरें लगानी है, क्या क्या आप करनी है। जो आपके ड्राइंग के टीचर हैं, आप उनकी भी सहायता ले सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर आप खुद भी चित्रकारी कर सकते हैं, ठीक है ना। तो इस तरह से आप ये यहाँ तस्वीरें लगा सकते हैं, आप बना भी सकते हैं खुद पेंसिल से। तो ये अपना पार्ट जो है कंप्लीट हो गया है। काफ़ी लंबा पार्ट था ये, काफ़ी बड़ा पार्ट था। तो ये पार्ट अपना समाप्त हो गया है। अगर यह प्रयास आपको हमारा अच्छा लग रहा है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें तथा वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।